Hello everyone, welcome to Missile Classes. और मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं इंग्लिश कोर का जो आप लोगों का पहला टॉपिक है the last lesson. हम लोगों ने थ्योरी लेक्चर बहुत बेहतर तरीके से मैं डिस्कस करवाया हूं, दो लेक्चर में पूरा कंप्लीटली सॉल्यूशन करवाया हूं। अगर आप में से कोई ऐसे स्टूडेंट्स है जो अभी तक नहीं देखे हैं तो सबसे पहले प्लेलिस्ट में जाकर आप दोनों ही लेक्चर को एक बार अच्छी तरह से देख लीजिए। मैं प्रॉमिस करता हूं आप कोई भी बैकग्राउंड के हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, और आप इंग्लिश में कितना ही कमजोर क्यों ना है मेरे दोस्त, मैं वादा करता हूं कि दोनों लेक्चर को देखने के बाद अभी जो मैं कराने वाला हूं टेन ईयर का प्रीवियस क्वेश्चन, आप यकीन मानिए इस बात का कि मेरे आंसर बताने से पहले पहले आप खुद आंसर कर लेंगे, बस वहां पे जाके आपको पहले देखना होगा। तो मैं आज आपके सामने दस साल, पिछले दस साल में कितना क्वेश्चन पूछे गए हैं, सारे क्वेश्चन को मैं आज आपके सामने एक एक करके प्रस्तुत करने वाला हूं। तो मेरे दोस्तों, मैंने पिछला वीडियो में बहुत बेहतर तरीके से आप लोगों को बताया था कि हमारे जो चैप्टर वन है किस तरह से मैंने चैप्टर एक्सप्लेनेशन किया था, किस तरह से मैंने बताया था कि इस टॉपिक के अकॉर्डिंग किस तरह से हमारे मेन कैरेक्टर कौन था, हमारे मेन कैरेक्टर के साथ साथ जो हमारा फ्रेंच था, हमारे फ्रेंच के साथ साथ जो हमारे राइटर थे, मैंने बताया था कि मिस्टर हेमल और हमारा जो है फ्रेंच दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है का रोल निभाता है। ये जो दोनों लैंग्वेज आप देख रहे हैं यहाँ पे, यानी दोनों व्यक्ति को जो देख रहे हैं, यानी एम हेमल और फ्रेंच। एम हेमल क्या था? तो फ्रेंच लैंग्वेज का स्कूल टीचर था, और फ्रेंच क्या था मेरे दोस्तों? तो ये एक स्टूडेंट था। इन्हीं दोनों व्यक्ति के बीच में, इन्हीं दोनों मैन के बीच में पूरा स्टोरी जो है समाप्त होती है। मैंने बेहतर तरीके से आप लोगों को बताया था। इसी के साथ मैं बता दूं मेरे दोस्तों, अगर आप लोग कोई ऐसे स्टूडेंट्स है जो अभी तक Missile Classes के आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं किए हैं, तो सबसे पहले अगर बेहतर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो सबसे पहले कुछ ना करें, प्ले स्टोर को ओपन करें, सर्च करें Missile Classes के एप्लीकेशन को। डाउनलोड करने के बाद आप कोई भी बैकग्राउंड से रिलेटेड आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, अगर आप मान लेके चले मेरे भाई कि अगर आप आर्ट्स बैकग्राउंड से तो आपको फाउंडेशन कोर्स बाय करना है, यानी तीन सौ निन्यानवे रुपया में आप पूरे साल भर की तैयारी कर सकते हैं। यकीन मानिए इतना बेहतर तरीके से इसमें तैयारी कराई जाएगी, आप सोच भी नहीं सकते, आपकी सोच के दस गुना बेटर तरीके से यहाँ पे तैयारी होती है। सुबह शाम दोनों टाइम ऑनलाइन क्लास स्टार्ट किए गए हैं, तो जल्दी से जाएं, कोर्स को ज्वाइन कीजिए और आनंद लीजिए आप लोगों का अपने एग्जाम का, ठीक है ना। चलिए हम लोग का पहला क्वेश्चन पे आते हैं मेरे दोस्तों। पहला क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बहुत बेहतर तरीके से ट्रिक के माध्यम से मैंने समझाया था। एकदम क्वेश्चन को देखकर चौंकना नहीं है, सारा क्वेश्चन पीवाईक्यू में लेकर आया हूं। ये पीवाईक्यू जो आप लोगों का पूछा गया है दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक जितना सारा पीवाईक्यू है, चाहे आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं, चाहे कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, चाहे साइंस बैकग्राउंड से हैं, तीनों ही बैकग्राउंड की रिकॉर्डिंग जितना भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन को मैंने कलेक्ट करके आपके सामने लेकर आया हूं। तो जैसे who is the author of the last lesson, जो हमारे लास्ट लेसन है इसका राइटर कौन है, तो मैंने आपको बताया था पूरा का पूरा ट्रिक के माध्यम से कि जैसे मैंने पूरा बुक जो है कंप्लीटली पढ़ लेते हैं और हमारे जैसे लास्ट टॉपिक आते हैं हमारे मन में डाउट आना शुरू हो जाते हैं। तो मैंने बताया था आप लोग इस तरह से आपको याद रखना है, अल्फोनेस Doubted. Option number क्या हो जाएगी हमारा? ऑप्शन नंबर प्यारा सा B is the correct answer हो जाएगी। एकदम आप लोगों को थोड़ा सा भी नहीं सोचना है कि ये हमारा इंग्लिश है, बल्कि ये सोचे ये हमारा हिंदी है, एकदम साधारण भाषा में समझना है। क्या क्वेश्चन है कि what does the last lesson symbolise. Symbolise का मतलब होता है प्रतीक करना। क्या मेरे भाई, ये हमारा टॉपिक जो है हम लोगों को क्या प्रतीक करती है। ये जो हम लोग का टॉपिक अभी देख रहे हैं, ये टॉपिक हम लोग को the last lesson क्या प्रतीक देती है, तो बताएंगे sir loss of language and freedom. याद रखिएगा loss of language and freedom. Option number क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही तो हो जाएगी क्या? ऑप्शन नंबर डी, यानी स्वतंत्रता की हानि और भाषा के बारे में बताया गया है। Option number D is the right answer हो जाएगी। अगले क्वेश्चन पे हम लोग मूव करते हैं और हमारा अगला क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत होती है कि which country was defected in the Franco Prussia war. यानी जो हमारा ये टॉपिक है इसमें एक युद्ध के बारे में, एक वार के बारे में बताया गया था जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रैंको प्रूसिया वार। तो हमारा जो फ्रैंको प्रूसिया वार है वो किसने किसको हराया? तो मेरे दोस्तों फ्रैंको प्रूसिया वार ने जो है याद रखिएगा जो हमारा हारने वाला व्यक्ति जो पराजित किया था मेरे प्यारे, वो फ्रांस था। क्या था? फ्रांस था। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रांस। ये जो आप लोगों का दो देख रहे हैं, एक आप सभी को पता होना चाहिए फ्रांस का दो शहर है, एक अल्सेस और एक लॉरेंस। आप सभी को यह भी पता होना चाहिए। और अल्सेस और लॉरेंस में ही एक स्कूल नहीं, जितना भी इस शहर के बीच में अल्सेस के शहर और अल्सेस का टाउन और लॉरेंस का टाउन में जितना भी स्कूल कॉलेज थे, सारे स्कूल कॉलेज में फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाया जाता था। और बर्लिन से आदेश आई है कि अब फ्रेंच, फ्रेंच लैंग्वेज जो है अल्सेस और लॉरेंस के स्कूल में नहीं पढ़ाया जाएगा, बल्कि यहाँ पे पढ़ाई जाएगी जर्मन लैंग्वेज। तो याद रखिएगा कौन पराजित हुई थी, तो बताएंगे सर हारने वाला देश था वो है, अ, अ, फ्रांस। लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा देश जीता था, तो प्रूसिया जीता था। क्यों जीता था? जीतने वाला व्यक्ति कौन था मेरे दोस्तों? जीतने वाला व्यक्ति कौन था? तो बताएंगे सर जीतने वाला देश का नाम था प्रूसिया। हारने वाला कौन था सर? हारने वाला, तो हारने वाला याद रखेगा कौन था, तो बताएंगे फ्रांस। एक एक बात को याद रखेगा। अगर आपसे पूछा जाएगा ये युद्ध कब हुई थी, तो आपको बताना 1870 से लेकर 1871 के बीच में हुई थी। तीन क्वेश्चन एकदम यहां से आपको नोट डाउन कर लेना है, चाहे आप कोई भी बैकग्राउंड से रिलेटेड है। पहला क्वेश्चन आपको याद रखना है किन दो देशों के बीच हुई थी, तो बताएंगे सर फ्रांस और प्रूसिया। जीतने वाला कौन था, तो बताएंगे सर जीतने वाला था हमारा प्रूसिया, और हारने वाला था कौन, तो बताएंगे सर हमारा फ्रांस। कब ये युद्ध हुई थी? 1870 से 1871 के बीच में। चलिए सर मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आ रहा होगा। What is the setting of the last lesson? मेरे प्यारे इसमें बताया गया है कि कौन से दो देश को ब-, जो दो देश के बीच में युद्ध हुई थी, एक फ्रांस और एक प्रूसिया का बीच में जो युद्ध हुआ था वो युद्ध कौन सा था? फ्रैंको प्रूसिया वार। क्या था? Franco Prussia war. Option number क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। जिस स्टूडेंट्स ने भी पूरे लेक्चर को देखे होंगे, थ्योरी लेक्चर को, मैं वादा करता हूं एक भी क्वेश्चन आपको यहां से नहीं छूटेगी। अब क्वेश्चन है कि who was M Hamel, mister Hamel कौन था? याद रखिएगा मिस्टर हेमल कौन थे? तो बताएंगे सर मिस्टर हेमल जो था एक फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर थे। मिस्टर हेमल क्या थे? एक फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर थे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आते हैं कि which language was taught by M Hamel in school. Mister Hamel जो थे हमारा, जो हमारे मिस्टर हेमल जी थे, वो स्कूल में कौन से भाषा के बारे में पढ़ाया करते थे? जो मिस्टर हेमल जी है वो हमारे स्कूल में यानी अल्सेस और लॉरेंस के स्कूल में कौन से भाषा के बारे में पढ़ाया करता था? तो बताएंगे सर फ्रेंच लैंग्वेज को पढ़ाते थे। कौन से लैंग्वेज को? फ्रेंच लैंग्वेज को पढ़ाते थे। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगी? बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। देखिए आप लोग कभी भी ये मत समझिए कि मेरे पास अभी बहुत समय है। मेरे दोस्तों कुछ भी समय नहीं है, आंख बंद कीजिए, पलक झपकते हुए आपके एग्जाम सामने आ जाएगी। फिर अगर आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो आपको एहसास होगी मैंने पूरे साल कहाँ अपना इन्वेस्ट किए हैं। इसलिए मेरे दोस्त सबसे पहले अगर आप बेहतर तरीके से सही गाइडलाइन के साथ अगर तैयारी करना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है, अभी डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को। जैसे आप डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे कोर्सेस होंगे। अगर आप, आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं तो आर्ट्स का तीन सौ निन्यानवे रुपया में ओनली फोर, सोच के देखिए आप ट्यूशन कहीं भी पढ़ेंगे तो एक महीना का फी आपको कम से कम, कम से कम तीन सौ रुपया लेगी। तो इस तरह से सोचिए आप बारह महीना का छत्तीस सौ रुपया हो रहा है, जहां पे मेरे दोस्तों वादा करता हूं कि इससे बेटर तरीके से आपको कंटेंट नहीं मिलेगी। यहाँ पे आपको सुबह शाम दोनों ही टाइम पहले चैप्टर को एक्सप्लेन किया जाता है, फिर ऑब्जेक्टिव बताया जाता है, फिर आप लोगों का सब्जेक्टिव बताई जाती है, फिर पीवाईक्यू बताया जाता है, फिर सेलेक्टेड क्वेश्चन बताई जाती है, फिर टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाते हैं, फिर आप लोगों का एग्जाम के अकॉर्डिंग जो आपका क्रैश कोर्स लॉन्च होगी वो भी आपको इसमें फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। इतना सारा कंटेंट, इतना सारा फीचर आपको ओनली फॉर तीन सौ निन्यानवे रुपये में मिल रही है। यकीन नहीं मानेंगे कि क्लास कैसे होती है, तो क्लास को ज्वाइन करके देखें सुबह शाम, आपको तब पता चलेगा कि हम एक्चुअली कहाँ पे खड़े हैं और हम क्या तैयारी कर रहे हैं, हमारे टीचर्स क्या पढ़ा रहे हैं और यहाँ पे क्या हम पढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है which country did French, French कहाँ से आए थे? बिलोंग माना आना, याद रखिएगा बिलोंग का मतलब मेरे दोस्तों कहाँ से आए थे, तो बताएंगे सर फ्रेंच जो आए थे वह फ्रांस से। कहाँ से? फ्रांस से। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, B is the, sorry C is the right answer हो जाएगी। सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को एक एक करके देखिए। What lesson was French expected to be prepared with for school that day. जो हमारे प्रिंसिपल थे, सॉरी हमारे जो एम हेमल है, मैम हेमल जो है मिस्टर, अ, हमारे जो स्कूल बॉय है फ्रांस, उसको होमवर्क दिए थे। उस होमवर्क का नाम क्या था? पार्टिसिपल। याद रखिएगा मैं बेहतर तरीके से आप लोगों को पार्टिसिपल के बारे में एक एक चीज मैंने आप लोगों को समझाया था।
साथ ही साथ अगला क्वेश्चन टू कॉपी इसी तरह से है, what has what was Mister Hamel going to question French about. Mister Hamel जो हमारे स्कूल टीचर थे, वो मिस्टर हेमल जो है फ्रेंच से कौन से लैंग्वेज के बारे में पूछने वाला था, यानी कौन सा काम दिया था उनसे पूछने वाला था, तो बताएंगे सर पार्टिसिपल के बारे में पूछने वाला था। और इसी पार्टिसिपल के डर से मिस्टर हेमल के पास नहीं पहुंच पाए थे कौन, तो बताएंगे सर हमारा बॉय का नाम था क्या, फ्रांस। फ्रांस जो है इसी के कारण वो देखते हैं मेरे पास मुझे तो पार्टिसिपल का पी भी मुझे पता नहीं है, और इस कारण से वो अपने घर से स्कूल देर से निकलती है। साथ ही साथ स्कूल जाते समय कभी क्राउड के पास रुकती है, कभी अब बुलेटिन बोर्ड के सामने रुकती है, तो कभी चिड़चिड़िया को देख रही है, कभी बर्ड्स को देख रहे हैं, तो कभी पुरुषिया के वार जो हमारे पुरुषिया जो मिलिट्री है सैनिक को देख रहे हैं। इतना सारे चीज को देखते देखते जब वो स्कूल जाते हैं तो देखते हैं कि स्कूल पूरी तरह से संडे मॉर्निंग की तरह साइलेंट है। तब उनके मन में डाउट आना शुरू हो जाता है कि आज कुछ ना कुछ इस स्कूल में हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर। अगला क्वेश्चन है what was there in front of school bulletin board. यानी याद रखिएगा जो बुलेटिन कोड है मेरे प्यारे, ये बुलेटिन कोड है। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि बुलेटिन कोड जो आप लोग देख रहे हैं, मैं थोड़ा सा पिक्चर के माध्यम से, ये हमारा बुलेटिन बोर्ड, याद रखिएगा बुलेटिन बोर्ड के सामने बहुत सारे व्यक्ति खड़े थे। इस बुलेटिन बोर्ड के सामने बहुत सारे व्यक्ति खड़े थे। ऐसा क्या कारण था मिस्टर हैम सॉरी फ्रांस को समझ में नहीं आ रहा था कि जब वो स्कूल जाते समय, जब इस, इस रास्ते से वो स्कूल जा रहे थे तो उनको समझ में नहीं आ रहा था कि इस बुलेटिन बोर्ड के सामने इतना सारा व्यक्ति खड़ा क्यों है। उसके मन में कुछ समझ में नहीं आया था, उन्होंने इसको इग्नोर कर दिया, फिर स्कूल की ओर रवाना हो गया था। जब वो स्कूल पहुंचा तब उन्हें एहसास हुआ कि एक्चुअली क्यों खड़ा था। वही क्वेश्चन पूछ रहा है मेरे दोस्तों कि what was there front of the bulletin board, bulletin board के सामने क्या लगा हुआ था, तो बताएंगे सर भीड़ लगा हुआ था। क्या लगा था? क्राउड का मतलब भीड़ होता है, भीड़, याद रखिए क्या लगा हुआ था, भीड़ लगा हुआ था, याद रखना है। बुलेटिन बोर्ड के सामने बहुत सारे लोग देख रहे थे, इसीलिए हम लोग इसको बोल सकते हैं ए क्राउड। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी हमारा, ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगी। क्वेश्चन नेक्स्ट पे आते हैं सर कि from where did the order come to teach only German in the district of Alsace and Lorraine. अब कहां से ये आदेश आया, कहां से ये ऑर्डर आ गया कि फ्रांस का दो शहर है, एक अल्सेस और एक लॉरेंस, एक अल्सेस और एक लॉरेंस, दो शहर है फ्रांस का, और इस दो शहर में फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाया जाएगा। अब फ्रेंच लैंग्वेज जो है याद रखिएगा, फ्रेंच जो लैंग्वेज है हमारा, फ्रेंच जो लैंग्वेज है ये नहीं पढ़ाया जाएगा, अब सिर्फ और सिर्फ पढ़ाया जाएगा अल्सेस और लॉरेंस के स्कूल में। क्या तो बताएंगे सर, याद रखिएगा पढ़ाया जाएगा। बर्लिन से आदेश आई थी कि अब आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ जर्मन लैंग्वेज पढ़ना होगा। कहां से आदेश आया था तो बताएंगे सर, याद रखिएगा बर्लिन से आदेश आया था कि डिस्ट्रिक्ट, दो गो डिस्ट्रिक्ट है फ्रांस का, अल्सेस और लॉरेंस में सिर्फ और सिर्फ जो है जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। आज के बाद इस स्कूल में, इस कॉलेज में कभी भी जो है फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाना है। अगला दिन से हमारा क्लास स्टार्ट होगी जर्मन लैंग्वेज का। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
What order from Berlin had been put on the bulletin board. अब हमें समझ में आया कि इस बुलेटिन बोर्ड के सामने क्या लिखा हुआ था। मैं फ्रांस हूं, जब मैं स्टोरी समझा रहा था तो मैंने बताया था आप लोगों को कि मैं फ्रांस हूं, तो अब समझ में मुझे आया कि इस बुलेटिन बोर्ड के सामने क्या लिखा हुआ था। अब मुझे पता चला वहां पे लिखा था teach only German language next day, यानी कल से अब सारे अल्सेस और लॉरेंस के जितना भी स्कूल और कॉलेज है, सारे स्कूल और कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी, वह है जर्मन लैंग्वेज। अब मुझे समझ में आया। अगला क्वेश्चन पे मूव करते हैं मेरे प्यारे। अगला क्वेश्चन पे जाते हैं सर कि which language would the students study from the next day, यानी कौन सा लैंग्वेज अब आज के बाद अगला दिन से पढ़ाया जाएगा। तो याद रखिएगा आज हमारा फ्रेंच का लास्ट डे है, कल से हमारा जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। क्या? कल से हमारा, यानी नेक्स्ट डे का मतलब होता है कल से हमारा इस स्कूल में जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। आते हैं सर अगला क्वेश्चन कि what change did the order from Berlin cause in school that day. बताइए क्या पूछा गया है। जब स्कूल मेरे प्यारे, जब, जब वो फ्रांस जो है स्कूल जाते हैं तो स्कूल जाते के जाने के बाद जब वो स्कूल पहुंचते हैं तो स्कूल में देख रहे हैं पूरे साइलेंट मोड है। क्या है? पूरा क्वाइटेंसी है, पूरे साइलेंट मोड है। समझ में नहीं आ रहा है कि एक्चुअली यहाँ पे हुआ क्या है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मेरे दोस्तों, जब फ्रांस स्कूल पहुंचे, जब स्कूल फ्रांस पहुंचे तो उसको कैसा फील हो रही थी? लग रहा था कि आज संडे मॉर्निंग है। कैसा फील हो रहा था? तो लग रहा था कि आज संडे मॉर्निंग की तरह हमें लग रहा है कि आज स्कूल पूरी तरह से बंद है। नहीं तो आज के पहले मैं जितना बार, जितना भी बार स्कूल आया हूं, मैं अपने दोनों कान को स्कूल में बंद करके अंदर जाता था, कितनी इतनी शोर शराबा, इतना साउंड आती थी। लेकिन आज क्या हो गया है हमारे स्कूल का, जो एक भी साउंड नहीं आ रही है। ठीक है, बिल्कुल लग रहा था कि आज संडे मॉर्निंग है। अगला प्रश्न है कि what did Franz find on reaching the school. बताएंगे सर, इसका राइट आंसर होगा स्ट्रेंज क्वाइटेंसी एंड संडे मॉर्निंग की तरह उसको फील हो रही थी। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि what made Franz shocked to Mister Hamel, यानी मिस्टर हेमल देखकर चौंक क्यों गए, आश्चर्यजनित, चौंक लिख देते हैं मेरे पे, चौंक क्यों गए, या तो हमको इसको इंग्लिश में हिंदी में बोल सकते हैं कि आश्चर्यजनित, आश्चर्यचकित क्यों हो गए। मिस्टर हेमल जो है, फ्रांस जो है, फ्रांस जो है मिस्टर हेमल को देख के शॉक्ड हो गए थे। क्यों? क्योंकि उनका ड्रेस जो बिल्कुल his formal dress में था। क्या था? वो ऐसा ड्रेस पहना हुआ था जो ड्रेस कभी पार्टिसिपल में, सॉरी, कभी ओकेजन में पहना करते थे, कभी पेरेंट्स के मीटिंग में पहना करते थे, लेकिन आज जो है हमारे मिस्टर हेमल, हमारे शिक्षक जो है बिल्कुल आज इनफॉर्मल, सॉरी फॉर्मल ड्रेस में है। इसलिए वो मैं शॉक्ड हो गया था, मैं आश्चर्यचकित हो गया था, आखिर आज स्कूल में हुआ क्या है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर।
क्वेश्चन है कि which attitude of Mister Hamel surprised Franz, क्या देता है? याद रखिएगा जब मिस्टर हेमल सॉरी फ्रांस जब स्कूल लेट से पहुंचता है तो फ्रांस को पूरा डर था कहीं मेरे टीचर से डांटेंगे मारेंगे, और ऊपर से मैं लेट से स्कूल गया हूं और एक तो काम मेरा, मेरा होमवर्क भी हम सही से बना के नहीं गए हैं तो मुझे कितना डांटेंगे, लेकिन डांटा नहीं था, उसको बोला था क्या soft and kind, soft and kind. Option number क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। क्या मेरे दोस्तों? ऑप्शन नंबर बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। इस बात को एकदम फटाफट आप लोगों को याद कर लेना है, याद रखना है। क्या हो जाएगी? Soft and kind, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं कि who sat on the back benches of the last French class. अब हमारे फ्रेंच का जो लास्ट क्लास थी उस दिन जब हमें स्कूल पहुंचा तो मैं लास्ट बेंच में देख रहा हूं कि हमारा लास्ट बेंच आज से पहले पूरा खाली होता था, लेकिन आज पूरा बेंच भरा हुआ है। ये बेंच क्यों भरा हुआ था ये हमसे पूछ रहा था, बेंच के बेंच पे कौन बैठा हुआ था? तो बताएंगे सर हमारे गांव के आदमी। मैंने क्या हो जाएगी? Village elder. Option number, option number C इसका राइट आंसर होगा। बैक बेंचेस में जाके बैठे हुए थे, तब मुझे समझ में आया कि आज फ्रेंच का लास्ट सब्जेक्ट है। Who was surprised of M Hamel, क्या सरप्राइज दिए थे? तो बताएंगे सर किसको सरप्राइज दिया था मिस्टर हेमल ने? फ्रांस को। किसको? फ्रांस को दिया था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। What did M Hamel bring for his class on his last day in the school? तो बताएंगे सर क्या हो जाएगी? नोट, न्यू नोटबुक। क्या बताया था? न्यू नोटबुक में बताया था, नोट डाउन कर लो, आज के बाद इस स्कूल में कभी भी फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाएगी, आज के बाद स्कूल में हमेशा पढ़ाया जाएगा तो वह है लैंग्वेज जर्मन लैंग्वेज। तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगी। और जो भी स्टूडेंट्स हमारे एप्लीकेशन से पढ़ रहे हैं याद रखिएगा उनको मैं पीडीएफ अभी जस्ट क्लास खत्म होते ही मैं आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी जो भी स्टूडेंट्स है आप में से जो अभी तक कोर्स को ज्वाइन नहीं किए हैं मेरे दोस्तों, तो डाउनलोड करें। ओनली फॉर तीन सौ निन्यानवे रुपए में आर्ट्स की, कॉमर्स की, साइंस की आप बेहतर तरीके से तैयारी कर सकते हैं। बेहतर तरीके से तैयारी करने के लिए आपको डाउनलोड करना होगा Missile Classes के ऐप को। जैसे डाउनलोड करेंगे बहुत सारे कोर्सेस होगी, इनमें से आप अगर आर्ट्स बैकग्राउंड से है तो आर्ट्स वाले, कॉमर्स बैकग्राउंड से तो कॉमर्स, इंग्लिश स्पेशल चाहते हैं, इकोनॉमिक्स स्पेशल चाहते हैं तो सारे का सारा, अगर इंग्लिश कोर्स के स्पेशल क्लास करना चाहते हैं दो सौ निन्यानवे रुपया में, सोचिए दो सौ निन्यानवे रुपया हम लोग खाकर उड़ा देते हैं एक दिन में, एक दिन दो दिन एक महीना में, लेकिन दो सौ निन्यानवे रुपया में लगभग आपको बारह महीना पढ़ाया जाएगा। मान के चलिए बारह महीना आपको पढ़ाई जाएगी। ये भी अगर ज्यादा लग रहा है तो क्या बोलूं मैं, ठीक है। तो जल्दी से जाएं, अगर आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं तो तीन सौ निन्यानवे रुपया में आपने जो भी सब्जेक्ट लिया है सारे सब्जेक्ट की इसमें तैयारी कराई जाएगी। टेंशन नहीं लेना है, मस्त तरीके से सुबह शाम इसमें ऑनलाइन क्लास चलती है, एक दिन भी यहाँ पे गैपिंग नहीं है। आते हैं sir, what did M Hamel say about French language in the last lesson. जो हमारे लास्ट लेसन जब पढ़ा रहे थे फ्रेंच, मेरे बात को ध्यान सुनिएगा, जब लास्ट लेसन को पढ़ा रहे थे कौन, हमारे टीचर एम हेमल, तो फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में उन्होंने बताया था। क्या बताया था कि मोस्ट ब्यूटीफुल लैंग्वेज। क्या बताया था मेरे दोस्तों? Most beautiful language, clearly, clearest language, logical language. Option number क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? डी। साथ ही साथ ये भी बताया था जब तक हमारे जीवन बचे रहे, जब तक इस जिंदगी पे हम लोग रहें, जर, अ, फ्रेंच लैंग्वेज को हम लोग कदर करके रखें। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पे आते हैं sir, who called the French language the most beautiful language because it was the clearest and logical. किसने कहा था ये? तो किसने कहा था? जो पढ़ा रहे थे वही कहा था, एम हेमल नहीं कहा था कि जो फ्रेंच लैंग्वेज है वो बिल्कुल मोस्ट ब्यूटीफुल लैंग्वेज है। और क्या कहा था कि क्लियरेस्ट एंड लॉजिकल लैंग्वेज है। क्लियरेस्ट का मतलब स्पष्ट एंड लॉजिकल का मतलब होता है तर्क, तर्क वाला लैंग्वेज है। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? बीस का सही उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न पे आते हैं sir, when people are insolved what के do you they have to the prison according to mister Hamel. तो बताएंगे सर इसका राइट आंसर होगा there language के बारे में वो पढ़ाते थे। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगी? ऑप्शन नंबर सर बिल्कुल हमारा सही उत्तर हो जाएगा। क्या? तो बताएंगे सर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगी। मेरे दोस्तों अगला क्वेश्चन पे हम लोग मूव करते हैं। अगला जो प्रश्न है हमारा कि फॉर how many, ये क्वेश्चन एक बार नहीं, लगभग जी इन 10 साल में, लगभग इस 10 साल में तो कम से कम 30 बार एग्जाम हुआ है। क्यों? क्योंकि आर्ट्स में 10 साल में 10 बार, कॉमर्स में 10 साल में 10 बार, साइंस में 10 साल में 10 बार, यानी 30 बार एग्जाम हुआ है इस चैप्टर का। तो इस बार ना 30 बार में कम से कम ये क्वेश्चन जो है 22 बार पूछा गया है। मैंने अपने आंखों से मेरे दोस्तों जब मैं कलेक्ट कर रहा था ये क्वेश्चन 22 बार पूछा गया है कि मिस्टर हेमल जो थे हमारे फ्रेंच का जो टीचर्स थे वो कितने साल वर्क किए थे इस लैंग्वेज के बारे में। तो बताएंगे सर 40 साल तक। कितने साल तक? 40 साल तक उस स्कूल में पढ़ाया था। और उन्होंने जब लास्ट दिन था उन्होंने कहा था, एक लैंग्वेज कहा था जो हर एक स्टूडेंट को सोचना चाहिए। हम लोग सोचते हैं कि मेरे पास कितना समय है, हम लोग हमेशा सोचते हैं अरे कल कर लेंगे। अ, अ, जो मिस्टर हेमल है वो कहता है कि जितना सोच रहे हो उतना समय नहीं है हमारे पास, देखते देखते 40 साल गुजर गई है, इसलिए जो काम कल करना है वो आज ही कर डालिए, क्योंकि समय बहुत रफ्तार के साथ गुजर रही है। चलिए सर अगला प्रश्न पे आते हैं। अगला क्वेश्चन के expression thunder clap in the lesson, the last lesson means, बताना मींस क्या आ गया? Standing and unexpected. Option number क्या आ जाएगी? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगी। तो मेरे दोस्तों यहाँ पे हमारा चैप्टर जो है पूरी तरह से बेहतर तरीके से अगर मैं समझ में आया है तो आप लोगों को सारा क्वेश्चन यहीं से पूछेगी, एक एक क्वेश्चन आप लोगों को यहीं से पूछेगी। अब हमारा जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा लॉस्ट स्प्रिंग जो अगला चैप्टर होगी, यानी जो चैप्टर नंबर 2 है आप लोग का लॉस्ट स्प्रिंग जो हमें बताने वाला हूं वो बिल्कुल आपका Missile Classes के एप्लीकेशन पे होगी। चाहे आप इंग्लिश कोर्स लिए हैं, चाहे आप, अ, अ, फाउंडेशन कोर्स लिए हैं आर्ट्स का, या कोई भी कोर्स बाय किए हैं, वहां पे आप लोगों का चैप्टर 2 और क्लियरलिस्ट मैं बताने वाला हूं। वहां पे बेहतर तरीके से सुबह शाम ऑनलाइन क्लास चल रही है, जाएं जल्दी से आनंद लीजिए ऑनलाइन क्लास का और अपनी तैयारी को बेस्ट बनाएं। तो मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो।